मास्क बनाने के बाद जब पीस तयार हुजता है तो उसके उपर फिर इस तरी करते हैं जिससे की वो पूरी तरह सैनिटाइज होता है अगर आपसे अनुरोध है कि पहनने से पहले इसको कृपिया धो लीजिएगा यह 100% वाशिबल है और कॉटन का बना हुआ है इसलिए सांस लेने में कोई परिशानी नहीं होती यह पैटन बना कर रखा है लंबाई 21 है चोड़ाई 19 सैटिपिटल है वाइए 5.5 के दो डॉट लगाएं हमने इसकी वराबर दो पीज काट लिए है एक एक तरब दो नो पीज पर इस लाई कर ली है हम इसको डबल करते हैं फिर इसे प्रेस करके निशान सा बना लेते हैं जो हमने यह निशान लगाए थे हमारे प्रेस के निशान से यहां प्लेट्स बन डालते हैं इस पर लेट्स बना लेते हैं यह नेहा है जो सिलाई करती हैं और यह आपको बताएंगी कैसे इस मास्क पर सिलाइगर नी है इसके बाद इस कपड़े के उपर इस तरह से एक पल्ला है अब दूसरा पल्ला जो हमने अभी थोड़ी देर मेंने बनाया था इसके उपर हम रखेगे और सिनाई कर देगे अब हम इसमें फिल्टर के लिए जगा बनाएंगे झाल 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 झाल